वी शेप अंडवे पहना चाहिए, यू शेप पहना चाहिए, क्या आपके टेस्टिकल ज्यादा हैंग तो नहीं करते हैं, आपको रैशिस की प्रॉब्लम हो जाती है है गाइज, माइनेव इसाहिल गेरा और वेडियो और चैनल धी डानमाइट मेल तो गाइज, आपने आपने टाइटल और थमनेल देख के आपको आइडिया हो चुक है कि किस बारे में आज हम बात करने वले हैं तो गाइज, to be very precise, मैं आपसे ऐसी बाते करने वला हूँ जो शायद आपके घर वाले भी आपसे बात न गरें, चाहिए आपके दोस्ट जितने मर्जी कूल क्यों न हो शायद इस बारे में कभी भी आपसे बात नहीं करेंगे, बट कोई प्रॉब्म वली बात नहीं है ये चैनल, The Dynamite Mare, is already ready to talk about that और तुदी पॉइंट बात करूँँगा, आप मेरे को सिंबल सी चीज़ बताओ क्या आपके under thigh's में itching ज़दा होती है, या आपके butt area में itching होती है या आपके growing area से किसी राइप की odor तो नहीं आती और आपको कौन सा underwear पहनना चीग है तो ये साड़ी problems है जिनके बारे में बात करेंगे और detail में एक दो point ऐसे जिसका ध्यान आपको रखना बहुत ज़ाला ज़रूरी है और guys अगर आप ये video अभी देख रहे हो it shows आप कितने ज़ाला concern अपने आपको लेके and I'm sure कि आप बहुत ज़ाला smart होगे अपना पूरा ध्यान रखते होगे अपनी skin care का, hair care का everything आप बहुत अच्छे लगते होगे but I wanna tell you guys it is equally very important to maintain a personal hygiene down there as well so guys video आगे proceed करने से पहले मैं चाहता हूँ कि आप हमारे इस channel को subscribe कर दो अगर आपको लगता है कि हमारा content काफी informational or to the point or practical बाते करते हैं तो आपने subscribe भी करना है और साथ में bell icon भी दुमाना है and guys हमारी dynamite family बहुत जवर्दस तरीके से ग्रोह करी और करनी ही है because आप लोग इतना प्यार और इतना support दिखा रहे हो anyway without wasting any more of a time let's get started with a video so coming on to the point number one which is the basic common problems man face I am sure guys आपके साथ ये चीज़ जरूर होती होगी जब आप रात को सोते हो तो आपके room में चल रहा होता AC फिर आप चदर पहन के सो जाते हो but सुबह आप notice करते हो आपका AC बंद होता है आपको गर्मी लगरी होती है and आप जब notice करते हो कि आपके under thigh area में और आपके butt area में sweating बहुत जादा हो रखी होती है and guys believe me it is very bad और similarly जब आप गर्मियों में अपने घर से बहार निकल तो आपने jeans पहन रखी होती है आपका underwear cotton का होता है उससे क्या होता है आपके sweating हो रखी होती है और जब आप walk करते हो तो उसमें friction create होता है जिसकी वज़े से आपको rashes की problem हो जाती है आपको itchiness बहुत होती है फिर finally आपके blackness हो जाती है तो इसका simple solution यह है कि आपने under thighs में और butt area में baby powder अपलाए करना है baby powder आपको किसी भी chemist shop पे मिल जागा है या links मैं description box में डाल दूगा उसको हमेशा अपने अपलाए करना है जब भी आप बाहर जाओ और रात को सोने से पहले और इसका additional benefit यह होता है कि अगर आपकी growing area से किसी type की bad odor आती है तो वो भी चीज रिमूव हो जाएगी और guys cotton underwear जो हम काफी time से पहनते आ रहे है वो कही ना कही rashes होने में problem जरूर create करता है तो उसमें problem यह होती है कि जब हमको sweating होती है तो cotton जो है उसको absorb कर लेता है लेकिन जब हम walk करते है तो skin के साथ friction create करता है जिसकी वज़े से rashes बढ़ जाते है और इसलिए guys मैं आपको बताना चाहता हूँ cotton जो पर एक fabric आता है जिसका नाम है micro model fabric और guys उसका material इतना ज़ादा soft होता है कि उसकी sweating absorption की जो capability है वो बहुत अच्छी होती है और material soft होने की विएसे जब आपकी skin से वो touch होता है तो rashes create नहीं करता और उस fabric की breathability इतनी अच्छी होती है जब आप underwear पहन होगे आपको idea भी नहीं लगगा की आपने underwear पहन रखा है तो next time आपने कोशिश करने है एक अच्छे quality underwear में invest करने की ताकि आपको ये basic common problems बिल्कुल अकर ना हो और guys आपके under thighs में और butt area में cleanliness होनी बहुत ज़ादा ज़रूरी है तो मैं चाहता हूँ कि आप पहले तो ordinary soap यूज करना बंद कर दो उसकी जगह आपने body wash यूज करना start करना है जिसके अंदर glycerine हो ताकि आपका under thigh area बिल्कुल भी dry ना हो और आप पर rashes के chances आपके बिल्कुल खताम हो जाए और guys एक बहुत important चीज जब आप नहा लेते हो जब आप bathing कर लेते हो I am sure guys आपको इस बारे में knowledge जरूर होगी अगर आप gym जाते हो आपको हमेशा recommend किया जाता है कि आप जो weight lifting करते हो तो आपको supporter पहनना बहुत ज़ादा ज़रूरी है इसका reason यह है कि जब आप weight lifting करते हो तो आपके testicles को support होना ज़रूरी है अगर support नहीं होगा तो आपको hydro seal की problem हो जबती है hydro seal मतलब कि आपके testicles में पानी भर जाता है ज़्यादा tension लेने वाली बात में बहुत ही common problem हो बिल्कुल ठीक भी हो जाती है बट नहीं होनी चीए तो आप जिस तरीके से अपने gym में supporter पहन के उसको support करते हो similarly daily life में आपने ऐसा underwear पहना जो बिल्कुल perfect fit हो जो आपके testicles को support करे ताकि ये common problems आपको daily life पे भी अकरना हो और guys अगर आपके testicles को सही तरीके से support नहीं मिलेगा तो उसमें hanging की problem हो सकती है अगर आपके testicles जादा hang कर रहे हैं तो कोई problem वाली बात नहीं है तो आपका जो sack है वो बिल्कुल shrink हो जाता इसके reason ये है कि आपके testicles को आपके scrotum को एक normal temperature की requirement होती है that is the reason it changes the shape बट अगर आपके testicles को जादा ही hang कर रहे हैं तो जैसे भी चीजों आपने हमेशा कोशिश करनी है कि आपके testicles को support हो ताकि वो और जादा hang ना करें और गाईज एक बहुत ही कॉमन से डाउट कि हमें V-shaped underwear पहना चाहिए यूशेप पहना चाहिए तो गाईज में आपको जादू कोई भी फरक नहीं पड़ता जब तक आपके testicles full support में हैं आपको जैसा comfortable लगता है आप वो underwear पहन सकते हो बट आपने make sure करना है वो एकदम perfect fit हो अगर आपका size medium है और आपने XL पहना हुआ है तो उससे आपके testicles को support नहीं मेलेगा तो हमेशा एक fit underwear पहनना है तो हमें कौन से brand का underwear पहनना चाहिए which brings us to the point number 3 तो guys I wanna tell you about the brand Dimenge who by the way is the official sponsor for today's video and the fact that I've chosen this brand for today's video is just because of the quality guys इस brand को अपनी quality पर इतना ज़्यादा confidence है कि यह आपको one month money back guarantee provide करती है अगर आपको quality पसंद नहीं आती तो एक महीने के अंदर यह आपको पैसे आपके वापिस कर देगी और इनके garment की quality ऐसी है कि सारे aspects cover करती है जिससे कि आपको common problems face नहीं करने पड़ेगी तो guys मैं आपको पहले भी बता चुगा हूँ कि micro model fabric का underwear आपने पहनना है जो कि यह brand offer करता है again it is of a quality brand इसमें breathability का भी अच्छी है इतना light underwear है कि आप जब इसको पहनोगे तो आपको पता भी नहीं चलेगा कि आपने underwear पहन रखा है and most importantly इसकी sweat absorption capability और इसका जो material है इतना soft है कि आपको rashes in the first place होंगे ही नहीं और एक अच्छी quality का garment होने की विज़े से ये आपको एक good hygiene provide करता है और जब आप इसको पहनते होना थोड़ी सी कही नगी जादा लगी बट में को ऐसा लगता है कि ये quality ऐसी provide करा तो I think it is worth it तो guys definitely इनके products एक बड़ चेक आउट करो मैं इनका जो website का link है वो description box में डाल रहा हूँ और हमारी dynamaat family के लिए special discount code which is dyn10 और इस code को use करने के बाद आपको 10% का discount मिल जागा तो जरूर इनकी website और products check out करना So coming on to the point number 4 is हम कुछ चीजों के बारे में बात करें ही जिसके बारे में शायद आपको knowledge भी ना हो और we as men उसको face करते हैं और इस बारे में कोई भी बात नहीं करता तो मैं आपको बता दूँ आपके growing area से कोई bad odor आ रही है पहले तो उसको सही करने के लिए आप baby powder यूश कर सकते हो या under thighs के लिए deodorant भी आते हैं बट यार baby powder से भी काम चल जाता है और जब आप नाते हो तो body wash यूश करते हो तो make sure कि उसमें अच्छी सी खुशबू आती हो कि आपकी body से भी अच्छी खुशबू आना start हो जाएगी और guys second चीज और सबसे important point I don't think so आपको किसी ने इस चीज का भी बोली होगी बट जब आप washroom जाते हो अपने butt wash करते हो उसके बाद सीधा आप underwear पहन लेते हो और jeans पहन लेते हो तो आपने toilet paper यूज़ करने उसको dry करने के लिए और toilet paper यूज़ करने के भी कुछ disadvantages होते हैं तो आपने उसको aggressively wipe नहीं करना तो simply और gently wipe करना Well guys, this was the video for today and I hope आपको आज की video काफी ज़ादा information लगी हो and I'm sure इस बारे में आपसे कोई भी बात नहीं करता and guys, let me tell you we as men बहुत सारी चीज़ों के बारे में बात करने से शर्मा आते हैं तो as a men's community हमें बिल्कुल hesitate नहीं करना चाहिए अगर आपको लगता है कि हमने किसी topic पर बात नहीं करी है या आप चाहते हो मैं specifically किसी topic पर बात करूँ तो let me know in the comment section बिल्कुल बिना किसी hesitation के and guys, video आपको genuinely पसंद ही है तो आपको लगता है कि मारा channel इतना worthy है इतना informational है तो आपने subscribe ज़रूर करना है और में साथ Instagram पर भी connect कर ले मा Instagram handle is TheDynamadMail जो चीजों के बारे में मैं यहां पर बात नहीं करता हूँ और में शेयर करता हूँ so make sure you connect with me there as well and thank you so much guys for watching this video it is always amazing to see you guys आपना धान रखो पने बड़ोगा भी धान रखो and I'll see you guys in my next video आपना रखो